लिम्रा न्यूस हम दिखाते हैं सच देश प्रदेश की सभी सची खबरों के लिए देखते रही है लिम्रा न्यूस तो ये प्रेम कथा बड़ी प्रगार है ये प्रेम वाकई में सिर चड़ कर बोल रहा है और इस महबबत का जो तीसरा अंगल है उस प्रेम कथा का वो अडानी जी स्वायम है एक लाइन मुझे याद आती है कोई बड़ा पुराना गाना है जो भी तेरा प्यारा हो मेरे दिल का तारा हो मेरे सिर का ताज मेरी अखियों का तारा हो और यहीं होता हुआ दिख रहा है हमें कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं और उस कंपनी का नाम है PMC Infrastructure Limited नाम की एक कं पूरी तरह से उस पर मालिकाना हक वो पूरी तरह से ओन्ड एक चाइनीज नाशनल एक चीनी व्यक्ति उसका ओनर है उसका मालिक है उस कंपनी का नाम है PMC Infrastructure Limited प्रोजेक्स डेवलपिंग करते हैं यह यह चीनी नाशनल इसके मालिक हैं लेकिन यह अडानी जी का सारा काम करत हैं सारे Infrastructure प्रोजेक्स में यह सब कॉंट्राक्टर है अडानी जी के और संबंद इतना गहरा है इस चीनी कंपनी से कि इनका ओप्रेशन जो है वो अडानी जी के ही अड्रेस से होता है हम यहाँ पर एक अग्रीमेंट भी लेकर आएं अडानी जी के ही ओफिस प्रेमिस से इ चीनी नैशनल की मैं बात कर रही हूं इस चीनी नैशनल के मालिक जो है वो चांग चियन टिंग है चांग चिएंटिंग इनको moris- marching के नाम से भी जाना जाता है यह चांग चूंग लिंग के पुत्र है और चांग चूंग लिंग जो है वो तमाम अडानी कंप्णियों में डिरेक्टर है और गौतब अडानी जी के भाई विनोध अडानी जी के अभिन्य मित्र और सहयोगी है व्यापारिक पार्टनर है तो एक चीनी कंपनी है जिसका हमने आपको नाम बताया चांग चूंग टिंग उसके मालिक है ये इनकी तस्वीर है ये मौरिस चिंग के नाम से भी जाने जाते हैं ये पीमसी के ओनर है इनका पीमसी पर मालिकाना हक है पीमसी तमाम इंफ्रस्ट्रक्चर प्रोजेक्स करती है मैं कुछ प्रोजेक्स के नाम देश हित में आपके सामने रख देती हूँ रखने से पहले मुझे लगा एक दो पिक्चरें और दिखा दी जाए ये अडानी जी चिर परचित अंदाज में मुस्कुराते हुए प्रेम कथा प्रेम संबंद निबाते हुए उस चीनी फर्म के मालिक के साथ खड़े आपको नजर आते हैं और ये नक्षो कदम पर तो साहब के ही चल रहे है जो जूले जूलते हैं पींगे बढ़ाते हैं साबर मती के तट पर मोदी जी की अमर प्रेम कथा का एक चहरा ये भी है मोदी जी की चीन की अमर प्रेम कथा का एक चहरा ये भी है जब वो नारियल पानी पीते हैं महाबली पुरम में शहनाई सुनते हैं और अंगवस्त्रम के साथ ये देखिए तो यही प्रेम कथा का त्रिकोड ये अंगल जो है वो अडानी जी निभा रहे हैं लेकिन थोड़ा सा इस कंपनी के बारे में बता दें ये जो कंपनी है ये अडानी जी के परिसर पर चलती है ये हम आपके शाथ शेर कर लेंगे ये उ साथ ही साथ ये जो PMC कंपनी है इसका रेजिस्टर्ड इमेल 2006-2012 के बीच जो कंपनी ने एन्वल रिटर्न भरा क्योंकि सब कॉंट्रक्टर थे तो एन्वल रिटर्न भी भरना था 2006-2012 के बीच एन्वल रिटर्न में अडानी ग्रूप का डोमेन नाम info at adanigroup.com इस्तमाल किय तो संबंद इतने गहरे हैं ये डॉक्यूमेंट आपके साथ शेर कर लेंगे ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं रिटर्न फाइलिंग के जिसमें info at adanigroup.com का इस्तमाल किया PMC चीनी कंपनी में जिसके मालिक चांग चूंग लिंक के बेटे चांग चीन टिंग हैं मुंदरा पोर्ट गुजरात में दहेज पोर्ट गुजरात में हजीरा पोर्ट गुजरात में कांडला पोर्ट गुजरात में मार्मुगाओ गोवा में विशाखा पत्नम आंधरा में electricity transmission project महराष्ट में, road inframundra, गुजरात में, railway inframundra, गुजरात में ऐसा कोई काम नहीं है जो अडानी जी करते हो और वहाँ पर PMC उनका contractor ना हो port में, container terminal में, air strip में, electricity में, railway track में कौन सा ऐसा काम है जो अडानी करते हो और उसमें इस firm का नाम ना हो और इसलिए कुछ चीजें बतानी यहाँ पर जरूरी हैं, चीन ने हमारे 20 जाबाजों को मारा, चीन ने अतिक रमर किया है, चीन के चलते हम पेट्रोलिंग पॉइंट 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 तक गश्त रहीं कर पा रहे हैं, वो बफर जोन बन गए है चीन तीन बार अरुणाचल प्रदेश में नाम बदल चुका है जगहों का, कल उन्होंने एक स्टेट्मेंट इशू करके बोला, कि कैसे अरुणाचल प्रदेश में उन्होंने 11 जगहों का नाम बदला है और हम, मोधी जी की ऐसी कृपा है, अडानी जी पर, चीन पर, कि हम पहले तो चीन के साथ लगातार व्यापार बढ़ाते हैं, सो बिलियन डॉलर का व्यापार घाटा है हम जाबाजों की शहादत का इंजाम, लाल शट पहन के गलबईयां ऐसे जैसे ये कर रहे हैं, ऐसे करते हैं, लाल आखे नहीं दिखाते हैं और उसके बाद, अडानी को हम पूरी छूट देते हैं, कि वो एक चीनी फर्म के साथ मिलकर, इस देश के इंफरस्ट्रक्चर में हस्तक शेप करें अगर ये राश्ट्य सुरक्षा को खत्रा नहीं है, तो राश्ट्य सुरक्षा को खत्रा दूसरा और क्या है, ये बताने की कृपा हमें कौन करेगा अगर ये एक anti-national activity, अगर ये देश विरोधी गतिविधी नहीं है, अगर ये राज विरोधी गतिविधी नहीं है, तो राज विरोधी, देश विरोधी, गतिविधी क्या है? This is absolutely anti-national. You have a Chinese firm that is involved with various projects of Adani, some of them of strategic value to this country. If this does not threaten national security, then what does? And this is only happening, और अब समझ में आ रहा है, एक गाना था शिकार पिक्चर का, पिक्चर का नाम भी सुनिए शिकार, पर्दा है पर्दा, पर्दे को रहने दो, पर्दा जो उठ गया तो भेद खुल जाएगा, और परत दर परत पर्दा उठता जा रहा है, और भेद क्लीन चिट क्यों दी थी, बिना पलक जपकाए जूट इस देश से क्यों बोला था, कि कोई घुसा हुआ नहीं है, क्योंकि अगर क्लीन चिट नहीं देते, तो ये टिंग साहब अडानी जी के साथ मिलकर व्यापार कैसे करते, इनकी कंपनी अडानी जी की प्रेमिसिस से कैस की इदर परते अब खुलती जा रही हैं, आप बचाना चीन को भी चाते थे, आप बचाना अडानी को भी चाते थे, असलियत ये है कि आपका मुखोटा, आपका मास्क उतर चुका है, 18-18 बार आप चीन से मिलते हैं, बताइए क्या बाते होती हैं आपकी, चीन अतिक औरमर क नाम क्यों बदल रहा है चीन के साथ आप वेपार क्यों बढ़ा रहा है चीन को आप सबसे बड़ा वेपार पार्टनर बनाते है और यहाँ पर लोगों की आख में धूल जोकने के लिए दो चार आप बैंड कर देते है क्या आज सवाल पुछना नहीं बनता कि जब चीन इतनी धृष्टता कर रहा है तो हम अडानी के हैं कौन से जादा बड़ा सवाल इस समय देश के सामने दूसरा कौन सा है लगातार चीन उनके साथ वेपार कर रहा है एक चीनी कमपनी इस देश के पोर्ट्स में इस देश के एरपोर्ट्स में इस देश के railway track में, electricity transmission में गुसी हुई है और सरकार कोई चिंता ही नहीं है, सरकार पता ही नहीं करना चाहती है कोई जाच नहीं करना चाहती और जो सवाल मेरे नेता पूछते हैं, वो सवाल तो लगातार दोहराया जाएगा ये 20,000 करोड किसके हैं, क्योंकि ये एक अमर प्रेम कथा है मोदी, चीन और अडानी इसके मुख्य किरदार है और ये टोटली अंटी नैशनल देश विरोधी, देश द्रोही अक्टिविटी है जिसका संग्यान मोदी सरकार रखने की हिम्मत नहीं करती है अगर ये डरते नहीं, तो इन बातों का जवाब देते, इस पर जाच कराते और राहुल जी की सदस्यता खत्म नहीं करते